पर फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Daily StudyRoutine में। दोस्तों आज मैं एक और नया Notification लेके आया हूँ जो कि निकला है बिहार में कांस्टेबल की पोस्ट का। जी हाँ दोस्तों, Bihar police constable recruitment 2023 निकली है, जो कि निकली है through C B S C, C S B C के थ्रू, जो कि central selection board of constable. तो दोस्तों इसमें बहुत बल्क में Vacancy निकली है और जो जो लोग इसकी तैयारी कर रहे थे, मुझे लगता है अब उनकी तैयारी का फाइनल वक्त आ चुका है, रिज़ल्ट आ चुका है। तो अब जल्दी से इसको भर दीजिए फॉर्म को। और इस फॉर्म को भरने के बाद मुझे लगता है जो भी लोग इसमें लगे हुए हैं, इतनी बल्क में Vacancy हैं कि जो भी इसमें तैयारी में लगे हुए हैं, मोस्टली सभी का ही हो जाना चाहिए। तो दोस्तों आगे बात कर लेते हैं कि कितनी Vacancy है, क्या एप्लीकेशन डेट है, क्या Fees है, क्या एज लिमिट है, एजुकेशन, Selection procedure, सबके बारे में दोस्तों बात करेंगे। <clears throat> मगर उससे पहले कि मैं चाहूँगा कि आप इस चैनल को लाइक, शेयर और SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों बात कर लेते हैं कि कितनी Vacancy है। दोस्तों कांस्टेबल की जो Vacancy निकली है टोटल 21,391 Vacancy निकली है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये दोस्तों 21,391 Vacancy निकली है टोटल। और इसका मैं आपको पूरा वो भी दिखा देता हूँ कि टोटल किस में जनरल में कितनी है और बाकी कैटेगरीज में कितनी कितनी है। एक सेकंड दोस्तों, ये देखिए, सामान्य वर्ग में 8556 हैं, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग में 2140 हैं, अनुसूचित जाति में 3400 हैं, अनुसूचित जनजाति में 228 हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग में 3842 हैं, पिछड़ा वर्ग में 2570 हैं और पिछड़े वर्गों की महिलाओं के लिए 655 हैं। तो इस तरीके से दोस्तों टोटल करीब करीब इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे Vacancy निकली हैं। दोस्तों इससे पहले कि आगे बात करें कि इसमें कितनी Fees है, क्या एजुकेशन मांगी है और सब चीज़ों के बारे में, फिजिकल से लेके और सारी चीज़ों के बारे में बात करें, सबसे पहले ज़रूरी है कि बात कर लेते हैं कि इसकी एप्लीकेशन डेट क्या है। तो दोस्तों ये फॉर्म आने वाला है आपका 20 जून 2023 से इसकी डेट स्टार्ट हो जाएगी और 20 जुलाई 2023 तक रहेगी। तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि ये स्टार्ट और एंड कब तक है। ये एंड की डेट तो दोस्तों यहीं दे रखी है, ये देखिए अंतिम तिथि तो है 20 जुलाई 2023 और जो शुरुआत है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन सी डेट से शुरुआत है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, 20/6/2023 से इसकी शुरुआत है। ठीक है दोस्तों, तो बीस बीस जून से फॉर्म आएगा और 20 जुलाई तक अवेलेबल रहेगा। इस बीच में आप कभी भी भर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद बात कर लेते हैं कि इसकी एज लिमिट क्या है। तो इसकी जो एज लिमिट है दोस्तों वो है 18 से 25, जो कि जनरल की है। मैं आपको सारी दिखा देता हूँ, जनरल, एस सी, एस टी और ओ बी सी, और ये भी बता देता हूँ कि कितना रिलैक्सेशन है। और दोस्तों जो एज है वो मांगी गई है 1/8/2022 से, एक आठ दो हज़ार बाईस से कैलकुलेट की जाएगी। इस एज तक आपकी अठारह पच्चीस साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए जनरल के लिए। ओबीसी के लिए दोस्तों 18 से 27 साल है और फीमेल के लिए 18 से 28 साल है। ये मैं आपको तीनों दिखा देता हूँ, ये देखिए।
ट्रांसजेंडर के लिए दोस्तों तीस साल तक की एज है, अठारह से तीस साल। और इसके अलावा इसके अलावा दोस्तों आगे बात कर लेते हैं कि इसमें एजुकेशन Qualification क्या मांगी गई है। तो इसमें दोस्तों जो इसमें एजुकेशन मांगी गई है वो केवल ट्वेल्थ पास मांगा गया है। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, केवल इंटरमीडिएट मांगा गया है। अगर आप इंटरमीडिएट पास हैं तो आप इस एग्ज़ाम को भर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे बात कर लेते हैं कि इसकी फ़ीस कितनी है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, जो जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की जो फ़ीस है वो है six hundred and seventy five और जो एस सी एस टी की है वो है वन हंड्रेड एंड एट्टी और साथ में महिलाओं की वन हंड्रेड एट्टी है और जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव। ठीक है दोस्तों, आगे बात कर लेते हैं कि इसका Selection procedure क्या है। दोस्तों इसका Selection procedure तीन स्टेज में डिवाइड किया गया है, जिसमें एक में एग्ज़ाम, दूसरे स्टेज में फिजिकल और तीसरे स्टेज में मेडिकल। ठीक है, तो आगे बात करते हैं कि इसका जो स्टेज वन है, जो कि Selection procedure का एग्ज़ाम है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। <clears throat> तो मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले कि एग्ज़ाम में क्या-क्या आने वाला है। ये देखिए दोस्तों, कुल दो घंटे का आपका एग्ज़ाम होगा, जिसमें सौ क्वेश्चन होंगे और हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा। ठीक है दोस्तों, O M R based paper होगा, कंप्यूटर पे नहीं होगा। पेपर मिलेगा आपको और ओ एम आर शीट मिलेगी आपको, उसमें फॉर्म बन, उसमें मार्क करना होगा, उसमें भरने होंगे। ठीक है दोस्तों, इसमें जो आपके सब्जेक्ट इसमें दिए हुए हैं, जिस जिससे क्वेश्चन पूछे जाएँगे वो है हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान। सामाजिक विज्ञान में सब चीज़ें इंक्लूड कर रखी हैं दोस्तों। ये देखिए, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, सब कुछ। इसके अलावा विज्ञान, सामान्य ज्ञान एवं सामाजिक मामले से संबंधित प्रश्न। ठीक है दोस्तों, तो ये सब आपको पेपर वन में आएँगे। दो घंटे का पेपर होगा, सौ क्वेश्चन होंगे। इन सौ क्वेश्चन में आपको मिनिमम थर्टी परसेंट मार्क्स लेके आने पड़ेंगे, यानी कि सौ में से तीस मार्क्स अगर आप लेके आएँगे तभी आप नेक्स्ट स्टेज के लिए क्वालिफाई होंगे। पेपर वन दोस्तों केवल क्वालिफाइंग नेचर का है, इसमें आपके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे। ठीक है, तो मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये चीज़ भी इसमें दे रखी है कि थर्टी परसेंट आपको जो मार्क्स लेके आने हैं वो भी इसमें क्लियर मेंशन है, तो आप एक बार देख लेंगे तो आपका कन्फ्यूज़न खत्म हो जाएगा। ये देखिए, लिखित परीक्षा में तीस प्रतिशत से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए असफल घोषित किए जाएँगे। ठीक है दोस्तों, तो मिनिमम तीस परसेंट आपको लेके ही आने हैं। ठीक है, फिर आपको जो अगर तीस परसेंट आ जाते हैं तो फिर आपका जो अगला टेस्ट होगा, स्टेज टू होगा, वो होगा फिजिकल टेस्ट। तो फिजिकल टेस्ट दोस्तों मेन है आपका, क्योंकि फिजिकल टेस्ट के ही मार्क्स के बेस पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा, क्योंकि जो रिटन टेस्ट है वो तो क्वालिफाइंग है केवल। ठीक है, तो फिजिकल टेस्ट जो है दोस्तों उसमें मैं आपको दिखा देता हूँ उसमें क्या क्या है। ये देखिए दोस्तों, फिजिकल टेस्ट में है आपका सबसे पहले तो मेज़रमेंट, ठीक है, उसके बाद मेज़रमेंट में भी आपकी हाइट है, चेस्ट है, वेट है, ये सारी चीज़ें हैं। उसके अलावा है आपका रनिंग, गोला फेंक और ऊँची कूद, ये तीन चीज़ें हैं जिसके लिए आपको मार्क्स दिए जाएँगे। ठीक है, तो मैं आपको पहले ये दिखाता हूँ <clears throat> कि आपकी ये देखिए दोस्तों, सीना चौड़ा वाला है और आपको इससे पहले दिखाता हूँ ऊंचाई। ये देखिए मेल फीमेल सारी हाइट दे रखी है दोस्तों, आप इसमें इजीली देख सकते हैं। 165 और उसके बाद पिछड़े वर्ग के लिए 160 सेंटीमीटर, अनुसूचित जाति के लिए 160 सेंटीमीटर और महिलाओं के लिए 155 ऊंचाई होनी चाहिए, ठीक है। सीने की आगे बात कर लेते हैं। सीना 81 होना चाहिए दोस्तों और 86 यानी कि 5 सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए सामान्य के लिए। और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए भी सेम रहेगा। अनुसूचित जाति जनजाति के लिए पाँच पर पाँच सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन रहेगा, महिलाओं का नहीं लिया जाएगा, ठीक है। वजन दोस्तों सभी के लिए 48 होगा, सभी महिलाओं के लिए, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, जो मेन है इसमें वो है रनिंग, गोला फेंक और ऊंची कूद। तो मैं उन तीनों के बारे में पहले आपको बताता हूँ। दोस्तों जो दौड़ है, दौड़ में जो मेंस की है, जो लड़कों की दौड़ होगी वो होगी 1.6 किलोमीटर की छः मिनट में, फीमेल की होगी वन किलोमीटर की पाँच मिनट में। और अगर इससे ज़्यादा आप टाइम लेते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। और इससे जितना जल्दी जल्दी आप करते हैं, जितना टाइम आप सेव करते हैं, उतना आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे। अगर पाँच मिनट से कम करेंगे तो पचास अंक आएंगे, पाँच मिनट से पाँच मिनट बीस सेकंड में करेंगे तो चालीस, पाँच मिनट बीस सेकंड से चालीस सेकंड में करेंगे तो तीस, और पाँच मिनट चालीस सेकंड से छः मिनट में करेंगे तो बीस अंक मिलेंगे। ऐसे ही दोस्तों ये महिलाओं के लिए दे रखा है चार मिनट, चार मिनट बीस सेकंड, ये सब आप देख सकते हैं। ये देखिए सबके मार्क्स। इसके अलावा दोस्तों आगे है गोला फेंक। तो गोला फेंक में मैं दिखा बता देता हूँ आपको, जो आदमियों के लिए होगा दोस्तों, लड़कों के लिए वो होगा सोलह पाउंड का गोला और सोलह फीट फेंकना होगा। और जो महिलाओं के लिए होगा वो होगा बारह पाउंड का गोला और बारह फीट फेंकना होगा। तो इसमें भी यही है दोस्तों कि जितना दूर आप फेंकेंगे उतनी ज़्यादा आपको मार्क्स दिए जाएंगे। ये देख सकते हैं आप कितना कितना अंतर है सब में। इसके बाद जो अगला है दोस्तों वो है ऊंची कूद। ऊंची कूद में क्या है दोस्तों, चार फीट मिनिमम है पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए तीन फीट मिनिमम है। इससे कम में आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे और अगर इससे ज़्यादा आप कूदते हैं तो आपको ज़्यादा मार्क्स दिए जाएंगे। तो दोस्तों अब मैं बता देता हूँ कि कितने कितने मार्क्स के ये हैं। रनिंग जो है वो टोटल पचास मार्क्स की है, गोला फेंक जो है वो टोटल पच्चीस मार्क्स का है और ऊंची कूद है जो वो टोटल पच्चीस मार्क्स के हैं। तो इस तरीके से टोटल सौ मार्क्स आपको मिलेंगे। तो सौ मार्क्स में से जितने ज़्यादा आपके मार्क्स आएंगे उसी बेस पे आपकी फाइनल कट ऑफ बनेगी। तो मेनली आपको पीटी केवल क्वालिफाई करना है जो रिटन टेस्ट है, और मेनली फिजिकल में आपको मार्क्स दिए जाएंगे। इसके बाद दोस्तों मेडिकल होगा आपका, जो जो कि नॉर्मल सब जगह जैसा मेडिकल होता है वैसा ही मेडिकल रहेगा, इसमें कुछ नया नहीं है। तो मेडिकल के लिए जो भी है मैं आपको Notification Telegram Channel पे डाल दूंगा और Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके Telegram Channel को ज्वाइन करके और वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसमें करीब करीब सैलरी क्या बनेगी। तो जैसे कि ऊपर ही दे रखा है Notification में, लेवल थ्री की Vacancy है। इसका बेसिक दे रखा है दोस्तों इक्कीस सात सौ से उनसठ एक सौ तो इसकी करीब करीब जो सारे अलाउंसेज एच आर ए और डी ए वगैरह जोड़ के अगर बनाया जाए तो करीब करीब thirty two to thirty five thousand salary बनेगी। दोस्तों एग्ज़ाम सेंटर क्योंकि ये बिहार का एग्ज़ाम है तो बिहार में ही रखा जाएगा। जॉब लोकेशन भी आपकी बिहार ही रहेगी, आपकी लाइफ टाइम पोस्टिंग बिहार में ही रहेगी, बिहार के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट अलग अलग ज़िले में रहेगी। ठीक है दोस्तों, तो मुझे लगता है कि मैंने सारी मोस्टली आपको चीज़ें बता दी हैं। इसके अलावा भी अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा चाहिए तो मैं Notification आपको मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। एक इसकी अगर और आपको वहाँ से प्रॉब्लम है तो मैं इसकी साइट बता देता हूँ आपको। तो इसकी साइट है W W W dot C S B C dot B I H dot N I C dot in. आप इस पर भी जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं Notification को, और जल्दी से इस फॉर्म को जैसे ही आ जाए बीस जून के बाद तुरंत भर दीजिएगा, लास्ट डेट का इंतज़ार मत करिएगा। इसके अलावा आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो ज़रूर कमेंट करें इस वीडियो पे, मैं कोशिश करूँगा कि आपको ये प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए। तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों, बाय बाय, जय हिंद।